नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ तुशाब शर्मा और इस वक्त आप देख रहे हैं हापुड हल्चल उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड में उस समय संतनी फैल गई जब समाचार पत्रों की एजनसी पर कारेड़त एक होकर को सड़क पर सरकारी कारेड़ कर रही जेसीबी के चालक में जेसीबी चलाते हुए राउन दिया अस्पतार ले जाते समय होकर की मौत हो गई आपको बतादे जनपद हापुड के नगड़ को उत्वारी शेत्र के दिल्ली रोड पर इस्तिफ राम निला मैदान के पास समाचार पत्रों को बहड़र पहुचाने व उसे म्रत गोशिट कर दिया जिसके बाद मनोहर गाल की मौप की सुच न मिलते ही परिजनों ने सड़क पर शब रखकर हंगामा कर दिया जो राम दी लग राउन के बार जो यह जाम लग रहा है क्या है पुरा मामलाई बताएंगे एक हमारे गाउं के गाउं सब्ली के मनोहर मनोहर सुरगे सरी टीगा राम जी है उनका जो टो प्लैन है जी सीवी उसके ड्राइवर ने बैक पीछ आटाते वक्त कानों में रीड लगी थी कि सबने आवाज मारी नहीं माना पिर इंगे उपर पोच रहा दी जी सीवी टो प्लैन है इतनी बारों ने पिर छोड़के हैं स अब जो यहां पर गड़ी है क्या है जाते वे सी आप फोस्ति वह करते हैं उनकी गोष्ट उनका श्री बगबार बाटने करना सुब अनुस्वागबार बाटते हैं क्या नाम दाना मलोवर सनोग सुरगे स्री टिका राम ती तो चार बेटे हैं एक बिटिया है इनकी सुचना मिलते ही आपक पुलिस अधिक शक सर्वेश कुमार्विस्टा बाहरी पुलिसवल के साथ मौके पर पहुंच गए और हंगावा कर रहे परिजनों को कारवाई किये जाने का आसवाशन देकर समझाते हुए जाम को खुरवा दिया और शब को अपने कबजे में लेकर पोश्माटन के लिए बेज़ दिया बताया जा रहा है मौकर मनोहनलाल के परिवार में पत्मी के साथ चार कुत्र वा एक पुत्री है उन सभी का पालूपॉशन मौतक मनोहनलाल दुवारा की किया जाता था परिवार में और भी कोई आये का सादर नहीं है अब देखने वाली बात यह है कि दुर्गटना का शिकार होकर मनों अग्राल के परिवार की क्या कोई सरकारी मदद मिल पाएगी यह नहीं ऐसे और ख़मरों के लिए बने रही है हमारे साथ और देख के रही है यहां बढ़ाल चल के